Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, डिवाइन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। ये चैनलिंग मुझे कल हुई है और विशेषकर आप चुने हुए लोगों के लिए, आप चोजन वन हैं, जिसमें ट्विन फ्लेम्स, लाइट वर्कर और स्टार सीड शामिल हैं। ये संदेश वही लोग सुन पाएंगे जो डिवाइन के चुने हुए हैं और डिवाइन स्वयं ये संदेश उन तक पहुंचाना चाहते हैं। तो प्रियो, ध्यान से सुनिए इस मैसेज को और खुद का आत्ममूल्यांकन कीजिए। आप में से बहुत से लोग ये कहते हैं कि हम इस जर्नी में क्यों आए हैं, ये twin flame journey हमें क्यों मिली है, इस जर्नी में तो सिर्फ दुख, दर्द और संघर्ष है। तो यहाँ पर मैं कहना चाहती हूँ कि आपका इस जर्नी में होना ये दर्शाता है कि आपने डिवाइन से सोल कॉन्ट्रैक्ट किया है। यदि आपको इस जर्नी के बारे में पता चल रहा है तो इसका मतलब है कि आपने पहले भी इसे जाना है। आपने डिवाइन से एक कॉन्ट्रैक्ट किया है और उस पर अपना सिग्नेचर भी किया है। डिवाइन और आपके बीच एक वाचा बंधी है और आपकी सोल ने डिवाइन से ये कहा है कि मैं इस जर्नी को पूरा करूंगा या करूंगी। भले ही आप इस बात को भूल चुके हो, लेकिन आपकी सोल इस बात को जानती है, क्योंकि आप ये जानते हैं कि डिवाइन हर किसी से सोल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते, वो सिर्फ चोजन वन से सोल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। और यदि आप इस जर्नी में हैं तो आप डिवाइन से सोल कॉन्ट्रैक्ट करके आए हैं, क्योंकि ये एक जन्मों जन्म की यात्रा है। आप पहले भी आ चुके हैं और इस बार भी आए हैं ताकि अपने उद्देश्य को पूरा करें, क्योंकि इस जर्नी का उद्देश्य ही होता है अपने पर्पस तक पहुंचना। आप जो चुने हुए लोग हैं, आपके पास यह अधिकार है कि आप डायरेक्ट डिवाइन से कनेक्ट हो सकते हैं और उनसे कन्वर्सेशन कर सकते हैं। धर्म के अनुसार डिवाइन को परमपिता परमेश्वर, आदि शक्ति, माँ, देवी, मदर अर्थ, गॉड, इन नामों से पुकारा जाता है। इस जर्नी में हर धर्म के लोग हैं, लेकिन आप उस डिवाइन को अपने मान्यता के आधार पर अलग-अलग रूपों में देखते हैं, लेकिन आप सभी का विश्वास एक ही होता है, क्योंकि डिवाइन आप सभी को आपके विश्वास के आधार पर ग्रहण करते हैं। इस जर्नी में आप ये जानते हैं कि जिसे हम परमपिता परमेश्वर या आदि शक्ति कहते हैं, वो एक अर्धनारीश्वर है। नॉर्मल जर्नी के लोग इस बात को नहीं जानते, क्योंकि जो इस twin flame जर्नी में आया है वो अर्धनारीश्वर यानी कि शिव शक्ति को जानता है और इसके आधार पर ये एक अंतर यात्रा है आपके भीतर की, उन सात चक्रों की जिसे कुंडलिनी कहते हैं, और इसी के ज्ञान को कहा जाता है ब्रह्म ज्ञान। और ये ब्रह्म ज्ञान, इसकी जानकारी आपको मिली है क्योंकि आप चोजन वन हैं। डिवाइन ने स्वयं आपको ये ज्ञान दिया है। तो आप ही बताइए कि क्या आप एक साधारण मनुष्य हैं? नहीं, आप असाधारण हैं, आप औरों से अलग हैं, आप ब्लेस्ड हैं, आप धन्य हैं, क्योंकि आपको वो डीप और सीक्रेट बातें पता चली है डिवाइन की, जिसे डिवाइन ने स्वयं आपको बताना चाहा है, क्योंकि आप डिवाइन के निकट हैं। यदि आप इस जर्नी में आए हैं तो आप एक चोजन वन हैं, आप एक ट्विन फ्लेम्स, स्टार सीड या लाइट वर्कर हो सकते हैं। आपकी सोल उच्च है, आप उन अद्भुत और अलौकिक बातों को देखते हैं, समझते हैं जो कल्पना से परे है। आपकी एनर्जी, आपकी वाइब्रेशन अलग है।
आप इस बात पर विचार कीजिए कि आप किन बातों को देखते हैं। आपको सिंक्रोनिसिटी होती है, आपकी टेलीपैथी स्ट्रांग होती है, फेदर्स आपको मिलते हैं, एंजलिक नंबर्स आपको दिखाई देते हैं, समय समय पर एंजल्स, स्पिरिट गाइड्स आपको डिवाइन के मैसेजेस देते हैं, देवी देवता के दर्शन होते हैं विजन में, ड्रीम्स में। इन तमाम बातों के द्वारा लगातार डिवाइन आपसे बात कर रहे होते हैं, डिवाइन आपसे कनेक्ट होते हैं। ये बातें जो आप देख रहे हैं और समझ रहे हैं, यदि नॉर्मल जर्नी के लोगों को दिखा भी दिया जाए तो वो उन्हें समझ में नहीं आएगी। इसीलिए ये बातें अद्भुत होती है जो आप देख रहे हैं, क्योंकि ये बातें सिर्फ चोजन वन को ही समझ में आती है। आप ये जानते हैं कि आपकी भाषा अलग है, अनोखी है, आप एक नई बोली बोलते हैं, आपकी दुनिया अलग है, आप कोड वर्ड में बात करते हैं जिसे आम लोग समझ नहीं सकते। जो लोग नए-नए आए हैं या न्यू अवेकनिंग है, कुछ समय के बाद इस भाषा को कैसे समझ जाते हैं, क्योंकि पहले भी वो इस जर्नी में आए हैं। उसी प्रकार जो लोग पहली बार इन बातों को सुनते हैं वो यही कहते हैं कि डीएम और डीएफ किसे कहते हैं, पर आप तो जानते हैं कि ये किसे कहते हैं। ये एक एनर्जी है। आप डिवाइन से इतने कनेक्ट हैं कि डिवाइन अपनी लैंग्वेज में आपसे बातें करते हैं और उनकी लैंग्वेज है नंबर्स के द्वारा। जो सिंक्रोनिसिटी आपको होती है, एंजलिक नंबर्स जो आपको दिखाई देते हैं, उसके द्वारा डिवाइन आपसे बातें करते हैं। और ये भाषा हर किसी को समझ में नहीं आती। इसके द्वारा आप ये जान सकते हैं कि आप कितने ब्लेस्ड हैं कि डिवाइन अपनी भाषा में, अपने लैंग्वेज में आपसे बातें कर रहे हैं। आप में से बहुत से लोग ये कहते हैं कि इस जर्नी में बहुत ट्रिगर्स मिलते हैं, हमारे ही घर के लोग हमें परेशान करते हैं, सताते हैं, वो कार्मिक्स हैं। पर मैं ये बता दूं, हर इंसान कार्मिक्स नहीं होता, वो सिर्फ आपको लगता है, और वो इसलिए क्योंकि आपकी एनर्जी उनसे मैच नहीं हो रही है। वो थ्री डी की मानसिकता में जीते हैं और आपकी मानसिकता थ्री डी से ऊपर की है। क्योंकि जब भी आप इस संसार में आएंगे अपने आप को अकेला पाएंगे। लोगों के बीच रहकर भी आपको अकेलापन महसूस होगा, क्योंकि आपकी सोल उस एनर्जी को ढूंढ रही होगी जो बिल्कुल आपके समान हो। लेकिन आप जिनके साथ रहते हैं, चाहे आपके फैमिली के लोग, चाहे रिश्तेदार, अड़ोसी पड़ोसी, मित्र, अगर उनमें से किसी की भी एनर्जी आपसे मैच नहीं होती तो आप हमेशा उनसे अलग अनुभव करेंगे। आपको उनका साथ अच्छा नहीं लगेगा और आपको यही लगेगा कि वो लोग आपको नहीं समझते। लेकिन वास्तव में आपकी एनर्जी ऐसी है कि वो उनसे मैच नहीं हो रही है। और इसका जवाब आपको दिया जाता है धर्मशास्त्र में। पवित्र बाइबल के नया नियम यूहन्ना अध्याय पंद्रह के उन्नीस में लिखा है, यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रीति रखता, परंतु इस कारण कि तुम संसार के नहीं वरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है, इसीलिए संसार तुमसे बैर रखता है। इसका तात्पर्य यह है कि ये वचन चोजन वन के लिए लिखा गया है, क्योंकि इसमें यही कहा गया है कि संसार अपनों से प्रीति रखता है, परंतु इस कारण कि आप इस संसार के नहीं हैं, इसलिए कि आप संसार में से चुने गए हैं, संसार आपसे बैर करेगा। तो इसका अर्थ है कि जो थ्री डी की मानसिकता के लोग हैं, फिर चाहे वो आपके घर के लोग हो या बाहर के लोग हो, आपको सताएंगे, आपको परेशान करेंगे, उनसे आपकी एनर्जी मैच नहीं होगी, इसलिए उनके बीच रहकर भी आप अकेलेपन को महसूस करेंगे। इसीलिए ट्विन फ्लेम्स यानी कि चोजन वन की समानता ईगल यानी कि उकाब पक्षी से दी जाती है, क्योंकि उकाब पक्षी वो होता है जो आसमान में अकेले उड़ता है। उसके जीवन में बहुत संघर्ष होते हैं, वो कभी भी झुंड में नहीं रहता। यही बात डिवाइन भी आपसे कहना चाहते हैं कि मैंने तुम्हें संसार से अलग किया है, चुना है, तुम मेरे हो, इसीलिए तुम मेरे निकट रहोगे। आप इस जर्नी में या अपने जीवन काल में जितने भी लोगों से मिलते हैं, या तो उनके साथ आपका कोई कर्मा अकाउंट है या वो आपको लर्न करने आए हैं, क्योंकि ये जर्नी लर्निंग की जर्नी है, आप यहाँ कुछ सीखने के लिए आए हैं। और यदि कार्मिक्स भी आपको ट्रिगर करते हैं तो इसका अर्थ ये है कि कुछ समय के बाद जब कर्मा अकाउंट क्लियर होगा तो वो अपने आप आपके जीवन से निकल कर चले जाएंगे। इसीलिए उनके विषय में कोई भी ऐसी धारणा मत रखिए, क्योंकि चाहे आपके जीवन में ट्विन हो, सोलमेट हो या कार्मिक्स हो, हर किसी का अपना एक रोल है। वो आपको ट्रिगर करेगा, लेकिन आपकी अवेकनिंग के लिए, क्योंकि ये ही है जो आपको इस जर्नी में आगे बढ़ा रहे होते हैं।
और इसके द्वारा आप इस जर्नी में अनुभव कर पाते हैं, कुछ सीख पाते हैं। अब रही बात इस जर्नी में दुख, तकलीफ या संघर्ष के विषय में, तो ये बताइए कि दुख, तकलीफ, संघर्ष या चुनौतियाँ किस जर्नी में नहीं होती। एक नॉर्मल जर्नी में भी चुनौतियाँ होती है, उसमें भी दुख और परेशानियाँ होती है, वो भी वहाँ से निकलते हैं। लेकिन जो चोजन वन होते हैं उनकी जर्नी में चुनौतियाँ ज़्यादा होती है, क्योंकि इसी के द्वारा वो नए पड़ाव पर पहुँचते हैं। जिस प्रकार थ्री डी में जब आप एग्ज़ाम देते हैं और एक समय के बाद आपको डिग्री मिलती है, उसी प्रकार इस आध्यात्मिक यात्रा में जब आप एग्ज़ाम देते हैं, चुनौतियों का सामना करते हैं और जब पास होते हैं तो एक नए स्तर पर पहुंचते हैं और वहाँ पर आपके लिए बहुत से स्पिरिचुअल गिफ्ट्स होते हैं। वहाँ पर आपके पास आत्मिक वरदान होते हैं। कुछ ऐसी अद्भुत और अलौकिक बातें आपके लिए रखी जाती है जिसके द्वारा आप उस दिव्य अनुभव को समझ सके, जान सके जो डिवाइन ने आपके लिए रखा है। एक बात याद रखिए प्रियो, बिना दुख, दर्द व चुनौतियों के कोई भी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। जितना ज़्यादा संघर्ष होता है उतना ही बड़ा मुकाम वो हासिल करता है। एक हीरे को सुंदर और चमकदार बनाने से पहले तराशा जाता है और वो आप ही हैं। आपको भी तराशा जा रहा है क्योंकि डिवाइन आपको टेस्ट कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं कि आपके भीतर कितना विश्वास है, धीरज है, सहनशीलता है कि आप कैसे इस जर्नी को पूरा कर सकते हैं। इसलिए आप अपने आप को ब्लेस्ड मानिए क्योंकि आपके जीवन का एक उद्देश्य है। आप प्रेशियस हैं, आप धन्य हैं, आप एक बहुत बड़े पर्पस के लिए आए हैं। डिवाइन ने आपके लिए एक बहुत ही महान योजना बनाई है। तो अपने जीवन के लिए धन्यवाद कीजिए और जीवन में जो कुछ मिला है उसके लिए ईश्वर को आभार व्यक्त कीजिए। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।